यहाँ जब अर्जुन इस डेजर्ट में खड़ा होता है तब हमें उसके पीछे ये दो आदमी कुछ करते हुए दिखते हैं और एक आदमी उसके राइट साइड में खड़ा हुआ दिखाई देता है। पर दूसरे सीन में जब कैमरा अर्जुन के नजदीक से दिखाते हैं तब हमें अर्जुन के साइड में या पीछे कोई भी खड़ा हुआ नहीं दिखाई देता।
मैं कब हो गया ये?
इस सीन में हमें सुनील के राइट साइड में ये तीन लोग खड़े हुए दिखाई देते हैं, पर सुनील के हाथों में हमें कोई भी बोतल नहीं दिखाई देती। पर दूसरे सीन में हमें सुनील के हाथों में ये बोतल दिखाई देती है, पर सुनील के राइट साइड के तीनों लोग गायब हो जाते हैं। पर कैमरा फिर से थोड़ी दूर से दिखाते हैं तब हमें सुनील के राइट साइड में tabbu खड़ी हुई दिखाई देती है।
सब क्या देखना पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा हूँ।
यहाँ जब allu arjun चल के आ रहा होता है तब हमें allu arjun के आगे से कोई भी पीछे जाता हुआ नहीं दिखाई देता। पर दूसरे सीन में हमें यहाँ ये दो लड़कियां अर्जुन के अपोजिट जाती हुई दिखाई देती है। उसमें से ये लड़की पहले ही अर्जुन को पास करके चली जाती है, पर हमें दिखाई नहीं देता।
कोई सेंस है इस बात की?
इस सीन में कैमरा नीचे से दिखाते हैं और तब हमें कार का ये दरवाजा क्लोज ही दिखाई देता है। पर दूसरे सीन में जब कैमरा ऊपर से दिखाते हैं तब हमें कार का ये दरवाजा ओपन ही दिखाई देता है।
गजब टोपीबाज आदमी।
यहाँ जब अर्जुन उसके पापा के साथ झगड़ा कर रहा होता है तब हमें अर्जुन के लेफ्ट हैंड में कुछ दिखाई नहीं देता। पर दूसरे सीन में जब कैमरा का एंगल बदलता है तब हमें अर्जुन के लेफ्ट हैंड में ये रुमाल दिखाई देता है।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा।
इस सीन में हमें पूजा के पीछे कोई भी बॉडीगार्ड हमें खड़ा हुआ नहीं दिखाई देता। पर दूसरे सीन में जब कैमरा आगे से दिखाते हैं तब हमें पूजा के पीछे ये बॉडीगार्ड खड़ा हुआ दिखाई देता है। इस सीन में हमें अर्जुन अकेला ही यहाँ खड़ा हुआ दिखाई देता है। पर दूसरे सीन में कैमरा का एंगल चेंज होने पर हमें यहाँ अर्जुन के साथ साथ एक और आदमी खड़ा हुआ दिखाई देता है।
अरे कहना क्या चाहते?
इस सीन में हमें अर्जुन ने ये ब्लू कलर का ड्रेस पहना हुआ दिखाई देता है। पर दूसरे सीन में हमें अर्जुन ने ये ब्लैक एंड व्हाइट कलर का ड्रेस पहना हुआ दिखाई देता है।
शाबाश बेटा।
तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो, ये आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो यारो, ऐसे ही मूवीज की mistakes देखने के लिए।